अगला दिन हम लोग इको पढ़े थे और साथ ही साथ ये भी पढ़े थे इको को कैसे डिटरमाइन करे या फिर इको डिटर्मिनेशन कैसे करे दोनों पहाड़ों के बीच, या फिर एक गाड़ी जा रहा है थोड़ा सा मूव कर लिया तो वहाँ से इको का डिटर्मिनेशन क्या होगा, इन सारे चीज़ हम लोग करे थे। तो आज हम लोग determination of height of an aeroplane, एक aeroplane जब आसमान में उड़ता है तो वो कितना ऊंचा में उड़ता है उसका डिटर्मिनेशन करेंगे by using the rule of reflection of sound. तो देखो ये भी वही रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड के हिसाब से ही बनेगा, यानी कि साउंड जैसे रिफ्लेक्ट करता है, यानी कि स्ट्राइक कर जाता है किसी भी रिफ्लेक्टर के ऊपर पड़ के, उसके प्रिंसिपल को लेके हम लोग यहाँ पे हाइट भी मेज़र करेंगे। जैसे हम लोग जहाज चला के डेप्थ मेज़र किए थे सोनार साउंड भेज के, यहाँ पे भी सेम चीज़ करने वाले हैं, बस अल्ट्रासोनिक साउंड के साउंड को लेके और वो रिफ्लेक्शन का प्रिंसिपल को लेके। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो, और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करना यार, लाइक कम पड़ रहा है। और एक बात बता देना चाहता हूँ कि चैनल को जो भी नहीं सब्सक्राइब किया है ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे और मज़ेदार वीडियो आपको रोज़ मिलने वाला है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो ए पॉइंट में एक aeroplane था। पहले ना तुम लोग जो स्टूडेंट्स पढ़ रहे हो, मेरे, मेरे इस लेक्चर को देख रहे हो, तो देखो ए पॉइंट में जो aeroplane है वो बी पॉइंट पे गया, ठीक है। ए पॉइंट में एक aeroplane उड़ रहा था तो वहाँ से बी पॉइंट पे गया, और ये नीचे जो ग्राउंड है, ये डायग्राम पहले तुम लोग बना लो, ठीक है, तब बोलने में इजी होगा, ठीक है। तो एक plane था ए पॉइंट पे, उन्होंने क्या किया, plane बी पॉइंट पे गया, ठीक है। अब जो plane बी पॉइंट पे गया, इसके बीच कुछ तो कुछ ना कांड हो गया। क्या कांड हुआ, जब ये plane ए पॉइंट पे था ना, तब वहाँ पे थोड़ा सा साउंड प्रोड्यूस किया, वो plane ना थोड़ा सा साउंड प्रोड्यूस किया, और वो साउंड क्या है, अल्ट्रासोनिक साउंड है। और वो अल्ट्रासोनिक साउंड ग्राउंड पे गया, ग्राउंड एक मस्त रिफ्लेक्टर होता है, और उसी रिफ्लेक्टर में डायरेक्टली रिफ्लेक्ट होके पॉइंट बी पे चला आया। जब वो जब साउंड उन्होंने भेजा था, फिर वो साउंड रिफ्लेक्ट होके फिर aeroplane के पायलट को सुनाई दिया। देखो पायलट ने जब यहाँ ए पॉइंट पे था तो उन्होंने अल्ट्रासोनिक साउंड छोड़ दिया था। अब क्या हुआ, वो जो साउंड है that is reflected from the ground and it is go to the point B and when the plane is on the point B. जब ये plane पॉइंट बी पे गया तब वो रिफ्लेक्टेड साउंड पायलट को फिर से सुनाई दिया। तो इसके बीच कुछ तो ना कुछ टाइम लगेगा, साथ ही साथ aeroplane का भी कुछ वेलोसिटी रहेगा, जिसके वजह से aeroplane ए पॉइंट से बी पॉइंट तक मूव किया। तो ये सारे पैरामीटर देख लो अच्छे से और समझ लो। देखो let the velocity of plane u, ऐसे हम लोग यू मानते हैं plane का वेलोसिटी को। And it takes some time, इन्होंने कुछ टाइम लगाया, ये हम लोग मान के चलेंगे, ठीक है। So so d equals to U T होगा ना, जितना डिस्टेंस गया है, वेलोसिटी u है, वेलोसिटी u है और उसका कितना टाइम लगा, उसको गुण मतलब उसको मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो डिस्टेंस निकल के आ जाएगा ना, d equals to U T. और वो d क्या है, ए टू बी है, ए टू बी है, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पे तुम लोग अगर देखोगे तो एक आइसोस्केलस ट्रायंगल फॉर्म हुआ है, जो जिसका जो ए बी बेस है उस ए बी का वैल्यू हो जाएगा यू टी, होगा कि नहीं बताओ। U and it takes some time and so d equals to U T. और डी क्या है एक्चुअली में, डी है ए बी, तो U T equals to A B. तो देखो the ultrasonic sound produce from point A that is reflected from point D, जैसे मैंने बताए, and goes through point B, point B तक चल गया, तो जो साउंड गया है उसका भी तो कुछ वेलोसिटी रहेगा। साउंड तो ऐसे भाई नहीं मूव करेगा, और रिफ्लेक्ट भी कैसे होगा, साउंड नीचे कैसे पहुंचेगा, उसके लिए कुछ तो ना कुछ उसको वेलोसिटी लगेगा। वो वेलोसिटी हम लोग यहाँ पे पकड़ लिए हैं, भी, भी पकड़ लिए, plane का वेलोसिटी u और ये जो साउंड का वेलोसिटी ये v है, और वो भी कुछ टाइम लगा है रिफ्लेक्ट होने में, रिफ्लेक्ट होके आने में, रिफ्लेक्ट होके आने में वो भी कुछ टाइम लगाया, तो उस टाइम को हम लोग मेजर करते हैं टी से। तो same A D plus D B equals to V T, यानी कि D equals to V T. D यहाँ पे क्या है, A D plus D B, A D plus D B. अब देखो we know A D N equals to B D N. Diagram को देखो और मेरे साथ साथ बोलते जाओ तो एकदम बन जाएगा तुम्हारा। We know A D N equals to angle B D N. Angle A D N और एंगल बी डी एन कैसे सेम हो रहा है, देखो हम लोग पढ़े थे जो रिफ्लेक्टेड एंगल होगा और जो इंसिडेंटल एंगल होगा they are same in case of sound बोल सकते हो, इन केस ऑफ लाइट, हर जगह सेम होता है। तो उस हिसाब से angle bisector bisects the A B. यहाँ पे जो एंगल बाइसेक्टर तुमको दिख रहा है डी एन, डी एन एक एंगल बाइसेक्टर है जो कि ए बी को भी बाइसेक्ट कर दिया, यानी कि तुम बोल सकते हो A B equals to N plus N B where A N equals to N B, A N equals to N B. Diagram को फिर से देखो, A N equals to N B. चलो नीचे भी एक डायग्राम है, इससे पता कर लो। देखो A B equals to A N plus N B जैसे मैंने बताए, और ये जो एंगल बाइसेक्टर है ये तुम्हारा बेस को भी बाइसेक्ट कर दिया, यानी कि A N equals to N B. और ये ए एन क्या है भाई, ए एन क्या है, हाफ यू टी हो जाएगा ना। जैसे हम लोगों को पता है कि A N plus N B equals to U T, so A N और एन बी तो सेम है, तो हम लोग कर सकते हैं ना हाफ यू टी।
तो A N equals to half U T वही किए हैं। And A D equals to D B, A D equals to D B, ये भी तो मैंने तुमको बोले थे कि ये, ये एक आइसोस्केलेस ट्रायंगल फॉर्म हो जाएगा और जिसके वजह से A D equals to D B, उन जो ट्रायंगल बनेगा उसका दोनों साइड ए डी और D B they are equal होगा। और हम लोग निकाले थे कि A D plus D B equals to V T, अब ए डी और डी बी इक्वल हो जाएगा तो क्या होगा, हाफ वी टी, यानी कि A D equals to half V T and A N equals to half U T. अब अगर देखोगे जो triangle A D N it is a right angle triangle, यानी कि एक राइट एंगल ट्रायंगल 90 डिग्री का राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो गया। अब तुम देखोगे तो इस फिगर को ए डी एन ट्रायंगल को देखोगे तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो गया। अब यहाँ पे कौन सा डाटा मिसिंग है ये तुमको देखना पड़ेगा। यहाँ पे जो एच का डाटा, एच यानी कि हाइट, जिसको मैंने इतना समय से ढूंढ रहे थे, जो प्लेन का हाइट है नीचे से, वही डाटा मिसिंग है। और बाकी जो हाइपोटेनस भी हम लोगों के पास है, साथ ही साथ ये राइट एंगल ट्रायंगल का बेस भी हम लोगों के पास है। अब जस्ट जब पिथागोरस का जो लॉ है, पिथागोरस का जो फॉर्मूला है, उस पर अगर हम लोग फेंकेंगे इसको तो H square equals to half V T square minus half U T square, यानी कि H square equals to T square by four. Common ले लोगे तो आ जाएगा V square minus U square, and यहाँ से तुम इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आएगा h equals to root over V square minus U square common T by two, and that is equals to h equals to T by two root over V square minus U square. तो इतना समझ में आया। और यहाँ पे यही होता है aeroplane का हाइट, यानी कि h equals to T by two into V root over V square minus U square. और ये जो एच है यही होता है aeroplane का हाइट। तो इस फार्मूला से यहाँ पे जो फार्मूला डिडक्ट हुआ ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, क्योंकि इसी से सभी न्यूमेरिकल्स आ जाता है। जितने भी aeroplane रिलेटेड क्वेश्चन आएगा साउंड में, अल्ट्रासोनिक साउंड के हिसाब से जो क्वेश्चंस आएगा उसमें हो सकता है एक डाटा मिसिंग हो, दो डाटा मिसिंग हो, और उन डाटा को तुमको निकालना पड़ेगा, साथ ही साथ निकाल के aeroplane का हाइट मेज़र करना पड़ेगा। तो इसीलिए मैंने बताया ये, ये डिटर्मिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है तुम लोगों के लिए। तुम लोगों के स्कूल बुक पे नहीं है, लेकिन मैंने तुम लोगों को बता दिए क्योंकि ये न्यूमेरिकल्स करने में इम्पोर्टेंस ही तो इम्पोर्टेंट होगा। तो ये याद रखो, h equals to T by two root over V square minus U square. जैसे तुम लोग याद रखे थे d equals to V T by two, that is the depth of sea and that is this is the height of aeroplane. यही होता है डिटर्मिनेशन। I hope कि तुमको सब कुछ एकदम Clear Cut समझ में आ गया है। अगर तुमको समझ में नहीं आया तो फिर से देखो और चैनल को कर लो सब्सक्राइब ऐसे और मज़ेदार स्टडी रिलेटेड वीडियो के लिए। Thank you.